हेलो भाई नमस्कार, कैसे हो सभी? I hope कि अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि सर मोटर व्हीकल एक्ट जो है 1988, 1988 जो है मोटर वाहन अधिनियम बोलते हैं motor vehicle act 1988, कि सर ये करवा दो। कहा चलो ठीक है, करवा दिया जाए। ठीक है, इसमें कुछ एक्ट है, कुछ धाराएँ हैं, कुछ सेक्शंस हैं और बच्चों कुछ इसके अमेंडमेंट है और कुछ पेनल्टीज हैं। ठीक है, जो नई वाली पेनल्टीज है वो सारी इन वीडियो इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। बच्चों जो 1980 एक्ट जो है, भारत संसद ने 1988 में मोटर वाहन अधिनियम को मंजूरी दी थी। 1988 में इसको भारतीय संसद के द्वारा क्या दे, दे दी गई थी, मंजूरी दे दी गई थी। इसके बाद बच्चों 1 जुलाई 1989 को, 1 जुलाई उन्नीस सौ नवासी को ये जो है ये अधिनियम लागू हुआ था। अगर हम बात करें इस अधिनियम की तो इस अधिनियम के अंदर टोटल जो चैप्टर है, कुल जो अध्याय है वो 14 चैप्टर है और इसके अंदर जो सेक्शंस की बात करें, धाराओं की बात करें तो 217 धाराएं नंबर्स में है ये। अगर 217 ए बी इस तरह से करके और भी ज्यादा हो जाती है। ठीक है, टोटल जो शेड्यूल की बात करें बच्चों, वो टोटल शेड्यूल 2 थे, अब घट करके एक हो गया है। वो जो ट्रैफिक सिग्नल्स वगैरह है उसी को भी एक के अंदर इंक्लूड कर दिया है। तो अब जो शेड्यूल है अपना कितना है, अब एक ही शेड्यूल है, पहले टोटल 2 शेड्यूल होते थे। उसके बाद बात कर लेते हैं कि सर इस एक्ट के अंदर कुछ अमेंडमेंट हुआ था, कुछ संशोधन हुआ था क्या? बिल्कुल बच्चों, इस अमेंडमेंट के अंदर टोटल 5 बार संशोधन हुआ है, 5 बार इसके अंदर क्या हुआ है, अमेंडमेंट हुआ है। मोटर व्हीकल के अंदर पहली बार जो अमेंडमेंट एक्ट था वो था हुआ था 1994 के अंदर, उन्नीस सौ चौरानवे के अंदर, ये 500 आपको याद रखने हैं। दूसरी बार जो हुआ था मेरे बच्चों वो हुआ था 2000 के अंदर, और तीसरी बार जो हुआ था वो हुआ था 2001 के अंदर, चौथी बार जो हुआ था 2015 के अंदर, और जो लेटेस्ट जो हुआ था 2019 के अंदर इसके अंदर संशोधन हुआ था। अच्छा, 2019 वाला जो संशोधन है ये 1 सितंबर 2019 को लागू हुआ था भाई। ठीक है, ये पूछ सकता है अपना, 1 सितंबर, ठीक है, 2019 को ये लागू हुआ था। ठीक है, 1 सितंबर 2019 को ये लागू हुआ था। इसके बाद बात कर लेते हैं मेरे बच्चों इसकी कुछ धाराओं की, है ना। इसके अंदर कुछ इंपॉर्टेंट, देखिए वैसे तो 217 सेक्शन, 217 धाराएं हैं, इनके अलावा और भी बहुत सारे, मतलब एक ए बी सी डी करके ऐसे बहुत सारी धाराएं हैं, लेकिन हम सभी के बारे में चर्चा नहीं करेंगे। हम कुछ इंपॉर्टेंट एक्ट्स है बच्चों, कुछ इंपॉर्टेंट इसके सेक्शन है, उनके बारे में बात करेंगे। मोटर वाहन अधिनियम की महत्वपूर्ण धाराएं, कुछ महत्वपूर्ण धाराएं हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे, जिससे सबसे पहले नंबर पर आती है धारा 3। धारा 3 जो कहती है कोई भी व्यक्ति सार्वजनिक रूप से तब तक वाहन नहीं चला सकता जब तक उसके पास वैध या अथोराइज्ड वाहन चलाने के लिए लाइसेंस ना हो। ठीक है, मतलब धारा 3 जो क्या बताती है, लाइसेंस के बारे में बताती है कि आपको व्हीकल चलाना है तो आपको एक वैलिड लाइसेंस होना आपके पास जरूरी है। ठीक है, बिना लाइसेंस के आप कोई भी वाहन, कोई भी व्हीकल नहीं चला सकते, भले टू व्हीलर हो, भले ही आप फोर व्हीलर हो, कोई भी किसी भी प्रकार का, चाहे ट्रांसपोर्ट व्हीकल हो, किसी भी प्रकार का वाहन जो आप बिना लाइसेंस के नहीं चला सकते। ये कौन कहता है बच्चों? ये आ, तो एक्ट 1988 की धारा तीन कहती है। उसके बाद जो अगली धारा आती है बच्चों, धारा चार जो कहती है, धारा चार कहती है कि इस आयु के बारे में बताती है। धारा चार किसके बारे में बताती है? एज के बारे में बताती है कि आपका जो लाइसेंस है ना, ये किस एज में बनता है, मतलब किस एज में आप कौन सा व्हीकल चला सकते हैं, कौन से व्हीकल का आप लाइसेंस ले सकते हैं। बच्चों 18 वर्ष से कम आयु में किसी भी व्यक्ति को सार्वजनिक रूप से मोटर वाहन चलाने की अनुमति नहीं है, मतलब 18 साल की उम्र से पहले आपका लाइसेंस नहीं बन सकता। हाँ, आपका 50 सीसी से कम का अगर वाहन है, अगर आपका व्हीकल 50 सीसी से कम का है तो इसके लिए एज के अंदर थोड़ी सी रियायत दी गई है आपको, आप 16 वर्ष 16 वर्ष की उम्र में आप इसका लाइसेंस बनवा सकते हो, लेकिन इसके लिए इसके लिए आपको बच्चों अपने जो पेरेंट्स हैं उनकी परमिशन की जरूरत होती है। ठीक है, क्या है, आपके पेरेंट्स की जो परमिशन है इसकी जरूरत होती है। आप पेरेंट्स की परमिशन से अगर आप 50 सीसी से नीचे के व्हीकल का कोई भी लाइसेंस बनवाना चाहते हैं तो आप बनवा सकते हैं 16 साल की एज में। अदरवाइज आपको 18 साल से कम उम्र में किसी भी प्रकार का वाहन चलाने की अनुमति नहीं है, किसी भी प्रकार का आपका लाइसेंस नहीं बन सकता बच्चों। इसके अलावा बच्चों कुछ लोग जो होते हैं जिस तरह ट्रांसपोर्ट व्हीकल चलाते हैं, बहुत सारे लोग जो है जिस तरह ट्रांसपोर्ट व्हीकल चलाते हैं, तो ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए बच्चों एज जो है वो थोड़ी ज्यादा है, है ना। ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए जो एज है मेरे भाई वो है 20 वर्ष। 20 वर्ष से कम की एज में आप किसी प्रकार का सार्वजनिक परिवहन वाहन नहीं चला सकते, ट्रांसपोर्ट व्हीकल नहीं चला सकते, जिस तरह बस वगैरह है जो भी है, ट्रांसपोर्ट व्हीकल नहीं चला सकते। पर्सनल व्हीकल जो होते हैं उनको आप चला सकते हो 18 साल के बाद, ठीक है। 18 साल के बाद आपका इसका लाइसेंस बन जाता है और 16 साल के बाद आपका जो 50 सीसी से आ, कम के जो इंजन क्षमता होती है उनका आपका लाइसेंस बन जाता है। तो ये एज के बारे में आई, कौन सी धारा बताती है बच्चों ये? ये धारा चार बताती है। I think कि आपको समझ में आ गया होगा कि एज के बारे में क्या क्या प्रावधान है। उसके बाद बात करते हैं बच्चों आगे हमारी, आगे आती है धारा 39, धारा उनतालीस। धारा उनतालीस कहती है बच्चों रजिस्ट्रेशन की आवश्यकता से संबंधित है। ये कहती है आपके पास जो भी व्हीकल है आपको उसके पास क्या होना चाहिए, आपके पास उसका, आपके पास उसका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, यानी कि आपके पास उसका आरसी होना चाहिए, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। आरसी तो जानो सारा, अरे आगे ना, आरसी होना चाहिए उसके पास, ठीक है। ये, ये कहते हैं धारा उनतालीस। धारा 66 कहती है बच्चों, ये कह रहे हैं अनुज्ञा पत्र की आवश्यकता से संबंधित। ये क्या कह रहे हैं, अब हम बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होगा अनुज्ञा पत्र क्या होता है। ये कहती है कि अगर आपको ट्रांसपोर्ट व्हीकल चलाने हैं, ठीक है, ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लिए आपको क्या चाहिए होती है, परमिशन चाहिए होती है, है ना। अगर आप कोई भी किसी भी प्रकार का अगर ट्रांसपोर्ट व्हीकल चलाते हैं, ट्रांसपोर्ट का वाहन चलाते हैं, तो उसके लिए आपको जो परमिशन लेनी होती है उसके बारे में बताती है धारा 36। धारा 36 जो है उसकी परमिशन के बारे में बताती है बच्चों कि आपको इसकी क्या लेनी बचेगी, परमिशन, परमिशन लेनी पड़ेगी। विदाउट परमिशन के आप जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल है वो नहीं चला सकते। ये बात कौन कहती है, धारा 66, छियासठ कहती है। उसके बाद आती है धारा 112। धारा 112 जो है गति सीमाओं से संबंधित है, जो स्पीड लिमिट होती है बच्चों इससे संबंधित है, है ना, कि स्पीड लिमिट का पालन आपको हमेशा करना चाहिए। आप स्पीड लिमिट से किसी भी तरह से आप स्पीड लिमिट को क्रॉस नहीं कर सकते। हाँ, ये जो स्पीड लिमिट है कोई फिक्स नहीं है भाई, ये स्पीड लिमिट जो है ये बच्चों अलग अलग जगह पर अलग अलग रोड के अकॉर्डिंग, अलग अलग जगह पे अलग अलग सुविधाओं के अकॉर्डिंग, ठीक है, अलग अलग बच्चों अलग अलग सुविधाओं के अनुसार ये जो स्पीड लिमिट है ये अलग अलग जगह पे अलग अलग हो सकती है सर, है ना। ये वहां की जो सुविधाएं हैं उन सुविधाओं के अनुसार डिसाइड की जाती है। जिस तरह नेशनल हाईवे की अलग होगी, ठीक है, स्टेट हाईवे की अलग होगी, आपके कहीं जाम वाम लग रहा है वहां पर अलग होगी। तो ये स्पीड लिमिट कोई फिक्स नहीं है, लेकिन स्पीड लिमिट से संबंधित कौन सी धारा बताती है अपने को, 112। धारा 112 कहती है कि आप जहां भी व्हीकल चला रहे हैं, जहां भी आप वाहन चला रहे हैं, वहां की जो स्पीड लिमिट है, उस रोड की जो स्पीड लिमिट है बच्चों, उस स्पीड लिमिट से आपको ज्यादा गाड़ी नहीं चलानी चाहिए, ठीक है। स्पीड लिमिट का आपको पालन करना चाहिए। उसके बाद आती है बच्चों धारा 113। धारा 113 जो आपको कहती है बच्चों, ये वजन सीमा के बारे में बताती है। वजन सीमा मतलब, वजन सीमा का मतलब है कि आप कितना वेट लेकर के जा सकते हैं, ठीक है, कितना आप वेट लेकर के जा सकते हैं। वेट की जो लिमिट है बच्चों वो धारा 113 बताती है। धारा 113 कहती है कि आपको वेट जो लिमिट है उसका आपको पालन करना चाहिए। उसके बाद आती है धारा एक सौ उनतीस, वन ट्वेंटी नाइन। ये बच्चों सिर की सुरक्षा की आवश्यकता से संबंधित है, यानी कि ये आपको हेलमेट के बारे में बताती है कि आपको जब भी आप वाहन चलाते हैं, आपको दोपहिया वाहन चलाते हैं तो आपको हेलमेट जरूर लगाना चाहिए, क्योंकि साहब आपके लिए आपकी जान सबसे पहले है, बाकी काम बाद में है। उसके बाद है धारा 130। धारा 130 एक वाहन को चलाने वाले लाइसेंस और पंजीकरण प्रमाण पत्र प्रदान करने की अनिवार्यकर्ताओं से संबंधित है। वर्दी में कोई भी पुलिस अधिकारी किसी भी प्रकार के सार्वजनिक स्थल पर एक मोटर वाहन के चालक से उसका वाहन चलाने का लाइसेंस देखने के लिए कह सकता है। धारा 130 के तहत जो है आप कोई भी व्हीकल चला रहे हैं, आप किसी पब्लिक प्लेस के ऊपर कोई व्हीकल चला रहे हैं, तो वहां पर आकर कोई भी पुलिस अधिकारी जो वर्दी के अंदर है वो आपसे आपका लाइसेंस चेक कर सकता है, आपका लाइसेंस मांग सकता है, ये उसकी परमिशन है और आपको वो लाइसेंस है उसको देना पड़ेगा, ठीक है। ये कौन सी धारा कहती है? ये कहती है धारा 13, ठीक है, सेक्शन 130, सॉरी 13 नहीं 130 है ना, सेक्शन 130। उसके बाद आते हैं सेक्शन 138, धारा 138। ये कह रही है वाहनों के लिए बीमा अनिवार्य है, भाई इंश्योरेंस आपका करवाना जरूरी है, ठीक है। धारा 138 कहती है आपके किसी प्रकार का आपके पास टू व्हीलर है, फोर व्हीलर है, सिक्स व्हीलर है, किसी प्रकार का व्हीलर है, आपको उसका जो इंश्योरेंस है वो करवाना जरूरी है, कंपलसरी है। इसके लिए पेनल्टी क्या है वो भी मैं आपको इसी क्लास के अंदर बताऊंगा। उसके बाद आते हैं धारा एक सौ चौरासी, खतरनाक तरीके से वाहन चलाने से संबंधित है। ये चलाती है कि भाई आप रश ड्राइविंग नहीं कर सकते, ठीक है। इससे संबंधित धारा एक सौ चौरासी आपकी कि आप लोग ना किसी प्रकार की जो है वो रश ड्राइविंग नहीं कर सकते, खतरनाक तरीके से आप अपना किसी प्रकार के वाहन को नहीं चला सकते। धारा एक सौ पिचासी जो है ये चलाती हुई शराब पीकर गाड़ी चलाने या ड्रग्स के प्रभाव, ड्रग्स के प्रभाव में रहने वाले व्यक्तियों से संबंधित है। धारा एक सौ पिचासी कहती है कि आपको शराब पीकर गाड़ी नहीं चलानी चाहिए, माहौल बना के और फिर आज गाड़ी तेरा भाई चलाओगा, ये माहौल ये नहीं करना चाहिए, गलत है। अब सर इसके लिए कुछ सीमा है क्या, कुछ लिमिट है क्या, कितनी पीनी चाहिए है? वैसे तो देखो पी के चलानी नहीं चाहिए, फिर भी अगर लिमिट की बात करें तो बच्चों यहाँ पर क्या मिलेगा, हाँ यहाँ पे प्रति लिखा हुआ था, ठीक है, प्रति 100 मिलीलीटर रक्त के अंदर 30 मिलीग्राम से अधिक शराब का सेवन नहीं होना चाहिए बच्चों। मतलब 100 मिलीलीटर रक्त के अंदर, ब्लड के अंदर 100 मिलीलीटर, 100 मिलीलीटर ब्लड के अंदर आप ज्यादा से ज्यादा 30 मिलीग्राम, 30 मिलीग्राम से ज्यादा आपका क्या नहीं होना चाहिए, आपका ड्रग्स नहीं होना चाहिए, अल्कोहल की मात्रा नहीं होनी चाहिए, शराब की मात्रा नहीं होनी चाहिए, ठीक है।
अगला कह रहा है धारा 192, धारा एक सौ बानवे क्या कहती है, यदि कोई व्यक्ति आपके वाहन का उपयोग अनुमति या ड्राइविंग लाइसेंस के बिना करता है तो उसे दंडित किया जा सकता है, ठीक है। एक सौ बानवे जो कहती है कि यदि कोई भी व्यक्ति अपना व्हीकल बिना अपने लाइसेंस के चलाता है, ठीक है, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, ये बात तो धारा तीन कहती है, लेकिन डायरेक्ट उसके अलावा अगर चलाता है, विदाउट ड्राइविंग लाइसेंस अगर चलाता है तो उसको पनिशमेंट मिलेगी, उसको सजा मिलेगी। ये बात कौन कहती है, धारा 192 कहती है। उसके बाद धारा 194 जो है, सेक्शन 194 क्या कहता है, यदि कोई व्यक्ति अपने वाहन को अनुमित या ड्राइविंग लाइसेंस के बिना चलाता है तो उसे दंडित किया जा सकता है, है ना। इसका मतलब क्या भाई, एक सौ बानवे और चौरानवे, एक सौ बानवे यदि कोई व्यक्ति अपने वाहन का उपयोग अनुमित या ड्राइविंग लाइसेंस के बिना करता है तो उसे दंडित किया जा सकता है। धारा एक सौ चौरानवे कहती है यदि कोई व्यक्ति अपने वाहन का अनुमित या ड्राइविंग लाइसेंस के बिना चलाता है, अच्छा अगर ड्राइविंग लाइसेंस के बिना अपने वाहन का उपयोग करता है तो धारा एक सौ बानवे है बच्चों। अगर कोई व्यक्ति अपने वाहन को चलाता है तो इसके तहत धारा एक सौ चौरानवे है, ठीक है। ये कंफ्यूजन सी है थोड़ी सी, देख लेना आप लोग, ठीक है। एक सौ छियानवे क्या है, यदि कोई व्यक्ति अपने वाहन के बारे में गलत जानकारी देता है तो भी उसे पनिशमेंट दी सकती है। कोई भी अपने व्हीकल्स के बारे में आप गलत इंफॉर्मेशन अगर देते हो किसी पुलिस वाले को या किसी भी प्रकार से, तो आपको जो है वो दंडित किया जा सकता है, पनिशमेंट दी जा सकती है। 199 क्या कहता है, यदि कोई व्यक्ति अपने वाहन के बारे में झूठी शिकायत करता है, मतलब झूठी कंप्लेंट करता है कि मेरा वाहन चोरी हो गया या ये हो गया वो हो गया, तो अगर वो झूठी शिकायत है, झूठी कंप्लेंट है बच्चों, है ना, तो आपको धारा एक सौ निन्यानवे के तहत आपको क्या माना जाएगा, दोषी माना जाएगा, आपको पनिशमेंट किया जा सकता है, पनिश किया जा सकता है। उसके बाद आती है बच्चों धारा 202, यदि कोई व्यक्ति अपने वाहन का उपयोग अनुमति के बिना ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन करता है तो उसे दंडित किया जा सकता है। अगर आप किसी भी वाहन का उपयोग करते हैं और आप ट्रैफिक नियम को तोड़ते हैं तो धारा 202 के तहत आपको पनिशमेंट मिल सकती है। धारा 203 कहता है यदि कोई व्यक्ति अपने वाहन की अनुमति से बिना सार्वजनिक स्थानों पर पार्क कर देता है बच्चों, पब्लिक प्लेस पर अगर आप पार्क कर देते हैं किसी भी वाहन को, तो धारा 203 आपको पनिशमेंट दिला सकती है बच्चों, है ना। धारा 206 क्या कहती है, यह कहते हैं वाहन चालक दुर्घटना की सूचना पुलिस अधिकारी को देना अनिवार्य है, ठीक है। अगर भाई साहब किसी भी प्रकार की कोई दुर्घटना होती है आपके साथ तो आपको वो जो इंफॉर्मेशन है वो आपको किसको देना जरूरी है, पुलिस को देना जरूरी है, पुलिस के पास उसकी इंफॉर्मेशन देना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद आती है बच्चों, उसके बाद आती है कुछ पेनल्टीज की हम लोग बात कर लेते हैं कि साहब ये देखिए इतनी धाराएं थी। अब देखिए सर क्या इतनी ही धाराएं थी? नहीं भाई, धाराएं इससे ज्यादा और भी बहुत सारी है, लेकिन सारी इतनी सारी धाराओं को हमें पढ़ना नहीं है साहब, है ना। अगर धाराओं से प्रश्न आएगा भाई तो एक आध प्रश्न आएगा और इनमें से आ लेगा, ठीक है। अगर इसके अलावा आता है तो भाई वो आपकी किस्मत है। बाकी धाराओं से ज्यादा प्रश्न आने की मेरे को उम्मीद लग नहीं रही है। बाकी फिर भी मैंने इंपॉर्टेंट जितनी भी धाराएं थी वो सारी करवा दी है। इसके अलावा तो भाई इतनी सारी है, 217 है, और उसके अलावा ए बी सी डी में बहुत सारी है, उसमें बहुत लंबा टाइम लग जाएगा। लेकिन ये इंपॉर्टेंट धाराएं मैंने आपको करवा दी, आप सिर्फ इतना ही पढ़ना, इतना ज्यादा टाइम भी नहीं है तुम्हारे पास कि तुम सारी धाराओं को रट्टा मारने लग जाओ, ठीक है। एक बार थोड़ा सा ओवरव्यू लेना होता है, एक बार थोड़ा सा देखना होता है कि हाँ हाँ दिस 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 दिस, खत्म बात, ओके।
उसके बाद आते हैं बच्चों, उसके बाद आते हैं कुछ पेनल्टीज के बारे में बात करते हैं। सड़क विनिमय उल्लंघन के नियम। बच्चों अगर आप किसी भी नियम का उल्लंघन करते हैं तो पहले पुराने जो चालान है, ये पुराने वाले हैं, ये नए वाले हैं। पुराना सौ रुपए का चालान होता था, आजकल पांच सौ रुपए का चालान, ठीक है। अधिकारी के आदेश की अवहेलना अगर आप करते हैं तो बच्चों आजकल दो हजार रुपए, कोई भी अधिकारी आपको कोई आदेश देता है कि भाई गाड़ी रोक लो या जो भी कर लो, ठीक है, अपना लाइसेंस दिखाओ, और आप कहते हैं ना कौन दिखाऊं बता तो कौन है, है ना। तो इसमें पहले पांच सौ रुपए का चालान होता था, अब दो हजार रुपए का चालान होता है, ठीक है। बिना लाइसेंस के वाहन चलाने का, विदाउट लाइसेंस बच्चों पहले पांच सौ रुपए का होता था, अब पांच हजार रुपए का होता है, ठीक है। अब जो अयोग्यता के बावजूद ड्राइविंग करना, आपका आप योग्यता नहीं है आपके अंदर, एज नहीं है आपके अंदर, वो लाइसेंस नहीं है आपके अंदर, कुछ भी नहीं है, और आप फिर भी अपना वाहन चला रहे हैं, ठीक है। तो बच्चों आपका पहले पांच सौ रुपए चालान होता था, अब उसका दस हजार रुपए चालान है, ठीक है। आप एलिजिबल नहीं है वाहन चलाने के, फिर भी चलाते हैं। अगर आपकी ओवर स्पीड है बच्चों, आप ज्यादा स्पीड से चला रहे हैं तो पहले चार सौ रुपए का चालान होता था, अब एक हजार रुपए का चालान होता है, ठीक है। इसके अलावा बच्चों अगर आप रश ड्राइविंग करते हैं, खतरनाक तरीके से गाड़ी चलाते हैं जिससे कोई भी किसी प्रकार की दुर्घटना का शिकार हो सकते हैं, आप भी हो सकते हैं या किसी दूसरे को भी कर सकते हैं, तो इसके लिए बच्चों अब पेनल्टी पांच हजार रुपए है। पहले जो पेनल्टी होती थी वो एक हजार रुपए होती थी, इससे बढ़ा करके पांच हजार रुपए कर दी गई है, ठीक है। शराब पीकर गाड़ी चलाने से बच्चों पहले दो हजार रुपए फाइन होता था, अब दस हजार रुपए फाइन होता है आपका, ठीक है। माहौल बना के गाड़ी ना चले, रुपये दस हजार लगेंगे, ठीक है। ड्रिंक एंड ड्राइव का केस आजकल दस हजार रुपए में होता है भाई, केस नहीं होता, मतलब फाइन लगता है, ठीक है। अब उसके बाद तेजी से और रेसिंग करते हैं, अगर आप रेस चलाते रेसिंग करते हैं, मतलब कोई भी होते हैं लोग बहुत ज्यादा, ठीक है, अगर आप रेसिंग कर रहे हैं रोड के ऊपर, कंपटीशन कर रहे हैं किसी के साथ, है ना, तो बच्चों क्या होगा, पहले पांच सौ रुपए का जुर्माना होता था, अब पांच हजार रुपए का जुर्माना है, ठीक है। बिना परमिट के, अगर आपके पास परमिशन नहीं है, आपके पास ट्रांसपोर्ट व्हीकल है और बिना परमिशन के चलाते हैं, पहले पांच हजार रुपए तक था, अब बच्चों दस हजार रुपए तक का आपको फाइन लग सकता है। विदाउट परमिट, आपके पास रोड के ऊपर परमिट नहीं है आपका व्हीकल चलाने का, खासकर जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल होते हैं उनको परमिट की आवश्यकता होती है। तो आपके पास अगर परमिट नहीं है और विदाउट परमिट अगर आप अपना वाहन चला रहे हैं, अपना व्हीकल चला रहे हैं, तो it's a wrong, ये गलत बात है बच्चों, है ना, ये गलत चीज है। और गलत चीज है तो पहले पांच हजार रुपये होता था, अब दस हजार रुपये। इसके अलावा मेरे बच्चों ओवरलोडिंग, अगर आपके पास ओवरलोडिंग है, है ना, आपके पास ओवरलोडिंग है, आप सामान मतलब ऐसे ट्रांसपोर्ट व्हीकल का यूज कर रहे हैं और आपके पास ओवरलोडिंग है। पहले क्या होता था बच्चों, पहले क्या होता था, दो हजार रुपए तो आपको ओवरलोडिंग का चार्ज लगता था। इसके अलावा बच्चों एक हजार रुपए प्रति एक्स्ट्रा, भाई जो जितनी भी आपकी लिमिट है, जितनी मान लो आपकी लिमिट है बच्चों पांच हजार टन, पांच टन, सॉरी पांच हजार कह रहा हूँ, पांच टन आपकी लिमिट है मान लो, और आपने सामान ला, लाद रखा है यहाँ पर सात टन, तो आपको क्या होता था पहले, पहले आपके दो हजार रुपए तो चलान कर दिया जाता था कि भाई ओवर लिमिट है। इसके अलावा हजार रुपए प्रति टन एक्स्ट्रा होता था, सात टन कितने टन एक्स्ट्रा है, दो टन है ना, तो प्लस में दो हजार और ऐड कर दिया जाता था, तो आपको चार हजार रुपए का क्या लगता था, फाइन लगता था, ठीक है, आपको चार हजार रुपए का क्या लगता था, फाइन लगता था। समझ में आई कहानी। लेकिन अब ये चीजें बढ़ा दी है, अब ये बच्चों बीस हजार रुपए का तो आपका पहले ही चलान होगा, <laughs> अगर आप लिमिट से ज्यादा है ना तो बीस हजार रुपए तो आपको वे देने हैं, बीस हजार का तो वो चलान होगा। इसके अलावा दो हजार रुपए बच्चों प्रति टन, अगर इसी माहौल में जाते हैं तो दो हजार प्लस चार हजार, तो चार हजार अगर ऐड करेंगे तो बच्चों क्या हो जाएगा, चौबीस हजार हो जाएगा, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का आपका चलान हो जाएगा अगर दो टन भी आपने ज्यादा वजन मतलब ओवरलोडिंग कर रखा है तो, ठीक है। अब यात्रियों की अगर ओवरलोडिंग होती है, क्या होता है, अगर आपके पास जो पैसेंजर है, पैसेंजर की जो ओवरलोडिंग होती है, कई बार आपने देखा होगा ये जो सुमो वगैरह हुआ है, जो पैसेंजर्स मतलब इधर से उधर सवारी ढोने का काम कर रहा है, ये पूरे ओवरलोडिंग कर ले, ऑटो वोटो वाले जो है ये ओवरलोडिंग कर लेते हैं। तो ओवरलोडिंग के लिए पहले किसी प्रकार की कोई वो नहीं थी, लेकिन अब बच्चों एक हजार रुपये प्रति एक्स्ट्रा यात्री के लिए आपको देना पड़ेगा। आपके पास मान लो तीन लोग एक्स्ट्रा है तो आपको तीन हजार रुपये आपके फाइन लगेगा। अब अगर दो लोग एक्स्ट्रा है तो दो हजार रुपये फाइन लगेगा बच्चों। सीट बेल्ट नहीं है तो बच्चों, सीट बेल्ट नहीं है तो इसके लिए एक हजार रुपये फाइन है, पहले सौ रुपये फाइन होता था, अब एक हजार रुपये आप seat belt without seat belt अगर व्हीकल चलाते हैं तो आपको बच्चों एक हजार रुपये लगने पड़ेंगे। दोपहिया वाहन की अगर ओवरलोडिंग है बच्चों, दोपहिया वाहन की ओवरलोडिंग है तो पहले मतलब ओवरलोडिंग मतलब ट्रिपलिंग का जो चालान होता था, ठीक है, पहले वो क्या होता था, ट्रिपलिंग का चालान सौ रुपए का होता था, अब उसी को बढ़ा करके दो हजार रुपए कर दिया है और तीन महीने के लिए आपके लाइसेंस की अयोग्यता भी कर दी गई, ठीक है। चाहे तो पुलिस वाले आपको दो हजार रुपए का तो फाइन होगा और तीन महीने के लिए आपके जो लाइसेंस है वो इनवैलिड कर दिया जाएगा। विदाउट हेलमेट अगर आप चलाते हैं तो बच्चों विदाउट हेलमेट पहले सौ रुपए का चालान होता था, आजकल एक हजार रुपए का है भाई साहब, ठीक, हेलमेट वेलमेट रख लिया करो, ठीक है। आपातकालीन वाहन को रास्ता नहीं देने, अगर मान लो कोई इमरजेंसी व्हीकल आ रहा है और आपने उसको रास्ता नहीं दिया, इसके लिए पहले कोई चार्ज नहीं होता था, अब उसके लिए आपसे दस हजार रुपए चार्ज किया जा सकता है अगर कोई इमरजेंसी व्हीकल है, क्योंकि साहब जाना उसको आप तो पांच मिनट बाद भी जा सकते हैं, है ना, आपके लिए आपका जाना इतना जरूरी नहीं है जितना उनका जाना जरूरी है, तो आप तो पांच मिनट बाद भी जा सकते हैं, तो उनका जाना ज्यादा जरूरी है, तो बच्चों उनका जाना ज्यादा जरूरी है। अगर आप ऐसा करते हैं, इस कानून का उल्लंघन करते हैं, तो बच्चों आपको दस हजार रुपए फाइन लग सकता है। इसके अलावा बीमा के बिना विदाउट इंश्योरेंस अगर गाड़ी चलाते हैं तो पहले एक हजार रुपए था, आजकल दो हजार रुपए बच्चों, ठीक है। विदाउट इंश्योरेंस का चालान कितने का है, दो हजार रुपए का। तो ये बच्चों कुछ ऑफेंस और पेनल्टीज थे, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें बच्चों आपके motor vehicle act जो है 1988 है उसके बारे में सारी की सारी चीजें हैं। बस आपको क्या चीजें याद रखनी है भाई, आपको ये तो पांचों अमेंडमेंट याद रखने हैं, ठीक है। पांचों अमेंडमेंट कब हुए थे, एक सितंबर 2019, एक सितंबर 2019 को ये 2019 वाला लागू हुआ था, ठीक है। और ये कब हुआ था, एक जुलाई उन्नीस सौ नवासी को लागू हुआ था। इसके अंदर टोटल चैप्टर जो है फोर्टीन टोटल चैप्टर है, चौदह कुल चैप्टर है बच्चों। और टोटल सेक्शंस की बात करें बच्चों 217 इसके अंदर टोटल सेक्शन है, नंबर वाइज 217 है, वैसे 217 से ज्यादा है। शेड्यूल की बात करें तो पहले बच्चों दो शेड्यूल होता था, अब इसके अंदर एक ही शेड्यूल रह गया है, एक शेड्यूल को हटा दिया गया है। इसके बाद बच्चों कुछ आपकी धाराएं हैं, है ना, कुछ आपके सेक्शंस हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट जो भी तुम्हें लगे इसमें से आप इंपॉर्टेंट धाराएं आप निकाल सकते हैं, देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। उसके अकॉर्डिंग आपको जो भी सही लगे, जो भी उचित लगे, आप उनका बच्चों याद रख सकते हैं। कौन सी स्पीड लिमिट के बारे में बताती है, कौन से सेक्शन जो आपका वेट सीमा के बारे में बताता है, कौन किसके बारे में बताता है। तो बच्चों ये सारी की सारी चीजें हैं, जो सारी की सारी धाराएं मैंने जितनी भी इंपॉर्टेंट लगी यार, मेरे को मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट लगी, मैंने आपको बता दी है, ठीक है। फिर भी अगर कोई कमी रह गई हो तो भाई आप जा सकते हैं इंस्टाग्राम पे, मुझे Mandeep Godara official Instagram account है, वहाँ पे मैसेज करके बता सकते हैं। देखिए मैंने इंपॉर्टेंट, मेरे को लगी इंपॉर्टेंट मैंने डाल दी बच्चों, ठीक है। इसके अलावा ये जो कंप्लीट है पूरा का पूरा जो motor vehicle act है, इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम Mandeep Godara Sir पे डाल दूंगा। अब वहां जाकर के इसकी पूरी कंप्लीट पीडीएफ भी देख सकते हैं आप, जितनी मर्जी 217 की 217 याद करना चाहो तो आप याद कर सकते हो साहब, ठीक है। मैं कुछ भी नहीं कहता, लेकिन मुझे जो इंपॉर्टेंट लगी मैंने वो सारी इंक्लूड कर दी है, जो इंपॉर्टेंट पेनल्टीज लगी वो भी मैंने इंक्लूड कर दी है बच्चों। आई होप कि आपको समझ में आया होगा, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को थोड़ा बहुत आइडिया हो गया होगा, ठीक है, कि इस तरह से। लेकिन इतना सवाल नहीं आएंगे, पांच ही नंबर का तो आएगा अपना, ठीक है, पांच ही नंबर का तो आएगा, तो इसमें <laughs> ज़्यादा भड़क लेने की और ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। रोड सेफ्टी पांच ही नंबर का आएगा, तो पांच नंबर में इसके कितने एक सवाल आ सकते हैं, एक सवाल आ सकता है, आएगा तो ठीक है, इसके लिए आप देख लो, बाकी आपकी मर्जी है। Thank you so much, bye bye, tata, God bless you. ख्याल रखिएगा, कोई भी गलती हुई हो तो आ, हो सकता है आंकड़ों के अंदर, देखिए मैंने तो मेरी तरफ से कोई गलती नहीं की है, मैंने तो सारे ऑफिशियल वेबसाइट से चेक कर करके डाले हैं, फिर भी अगर कोई बाई चांस कोई गलती हो गई हो तो भाई मैं हाथ जोड़ के माफ़ी चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।